नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि जो Golden Health के हमारे वीडियोस हैं उससे आपको ज़रूर लाभ मिल रहा होगा और आप इसे लगातार देख भी रहे होंगे, सब्सक्राइब और शेयर भी कर रहे होंगे। मैं हूं आपके साथ रवि वर्मा। आज हम बात करेंगे कि उन सारी चीज़ों की जो हमारे घर में मौजूद होती हैं और जिनकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ के बारे में अगर हम जान लें तो उससे हम disease free, medicine free life lead कर सकते हैं। इसी एक ऐसी चीज़ के बारे में हमारे जो महागुरु हैं आयुर्वेद के वाग्भट्ट जी, उन्होंने यह कहा है कि यह अमृत तुल्य चीज़ होती है और इस चीज़ के बारे में उन्होंने लगभग 120 ज्ञान सूत्र जो हैं वो लिख डाले हैं। अमृत तुल्य जिस चीज़ के बारे में आज हम बात करने जा रहे हैं उसका नाम है triphala. अब यह भी जान लीजिए कि इसे अमृत तुल्य क्यों बताया गया है। उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि आयुर्वेद के अनुसार ये एकमात्र ऐसी औषधि है जो वात, पित्त और कफ के सभी रोगों में प्रभावकारी होती है। आप सबको यह पता ही होगा कि triphala में हम तीन चीज़ें मिलाते हैं, इसीलिए इसे triphala कहा गया है। उसमें से पहली चीज़ होती है हरड़, जिसका बॉटनिकल नेम जो होता है वो टर्मिनेलिया शेबुला होता है। इसके साथ होती है बहेड़ा, यानी जिसे टर्मिनेलिया बेलेरिका कहा जाता है। और इसके बाद तीसरी बहुपयोगी चीज़ होती है आंवला, जिसे एम्बेलिका ऑफिसिनेलिस के नाम से जाना जाता है। अब यह जान लीजिए कि अगर आप घर पर triphala बनाना चाहते हैं तो किस फल की कितनी मात्रा हमें लेनी चाहिए। तो हरड़ अगर हम 100 ग्राम ले रहे हैं तो बहेड़ा जो है वो हमें 200 ग्राम लेना चाहिए और आंवला जो है उसे 300 ग्राम लेना चाहिए, यानी इसे 1, 2 और 3 का फार्मूला कहा जाता है। बहुत सारे लोग यह बताते हैं कि इनकी मात्रा समान रखनी चाहिए, लेकिन ये उचित नहीं है, क्योंकि जो सामान्य रोगों से पीड़ित हैं या जिन्हें कोई रोग नहीं है वो स्वास्थ्य वर्धन के लिए triphala लेना चाहते हैं, उनके लिए 1, 2 और 3 के अनुपात में ही triphala लेना ठीक रहता है। Triphala में तीनों फलों की मात्रा समान हमें तब रखनी चाहिए जब हमें ऑटो इम्यून डिजीज़ जैसे आर्थराइटिस या कैंसर जैसी बीमारियां हों, तभी इसका सेवन लाभदायक होता है। आयुर्वेद में वात संबंधी रोगों के 5 प्रकार बताए गए हैं और इन पांचों रोगों में triphala बेहद असरदार साबित होती है। इसके अलावा जो लोग सामान्य स्वास्थ्य लाभ के लिए triphala लेना, लेना चाहते हैं उन्हें भी आधा से एक चम्मच triphala रात को गर्म पानी में लेना चाहिए। इसकी डोज जो है वो आप धीरे-धीरे करके खुद समझ जाएंगे और इसका नियंत्रण आप बेहतर तरीके से कर पाएंगे।
Triphala से हमारा हार्मोनल बैलेंस भी सही बना रहता है। इसके अलावा आँखों के रोगों के लिए triphala बहुत गुणकारी होता है। जिन लोगों में आँखें लाल होने की, आँखों से पानी गिरने की या लगातार बार बार इन्फेक्शन होने की शिकायत होती हो, उन्हें triphala का सेवन ज़रूर करना चाहिए। इसके लिए उन्हें एक काम करना चाहिए कि यदि एक चम्मच वो घी ले लें, आधा चम्मच शहद ले लें और आधा से पौन चम्मच triphala ले लें और उसका सेवन दिन के समय अगर वो करेंगे तो उनको बहुत लाभ होगा। यहाँ एक ही बात बहुत ध्यान रखने की है, नहीं तो हमें नुकसान हो सकता है, वह ये है कि घी और शहद की मात्रा कभी भी समान अनुपात की नहीं रखनी चाहिए। यानी अगर आप घी एक चम्मच ले रहे हैं तो शहद आधा चम्मच हो जाएगा, अगर आप शहद एक चम्मच ले रहे हैं तो घी आधा चम्मच हो जाएगा, तभी आपको लाभ होगा। इसके अलावा triphala के पानी से प्रतिदिन सुबह आँखें धोने से भी आँखों की रोशनी अच्छी रहती है और हमें किसी तरह के बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शन जो है वो नहीं होते हैं। शरीर में होने वाले सभी तरह के स्किन इन्फेक्शंस के लिए, चाहे वह एक्जिमा हो या रिंग वर्म हो या सोराइसिस हो, उसमें triphala का सेवन बहुत लाभप्रद होता है। इसके लिए हमें करना यह चाहिए कि दो ग्लास पानी में दो चम्मच triphala को हमें उबाल लेना चाहिए। कब तक उबालना चाहिए? जब तक यह एक ग्लास ना हो जाए। फिर प्रभावित अंग पर इसका लेप लगाना चाहिए और इसकी थोड़ी सी मात्रा का हमें सेवन भी कर लेना चाहिए। इससे बहुत लाभकारी असर देखने को मिलता है। जो diabetes और ओबेसिटी के पेशेंट्स हैं उन्हें triphala का सेवन सुबह करना चाहिए। इसके लिए उन्हें एक चम्मच जो triphala है उसे रात को एक गिलास पानी में भिगा देना चाहिए और सुबह इस पानी को पी लेना चाहिए। लेकिन जो लोग कॉन्स्टिपेशन के शिकार हैं, लगातार उन्हें कॉन्स्टिपेशन की शिकायत बनी रहती है, उन्हें triphala का एक छोटा चम्मच रात में गर्म पानी के साथ सेवन करना चाहिए। Triphala ऐसी औषधि है जो पेप्टिक अल्सर में या ब्लड की अन्य डिजीज़ेज़ में भी बहुत फ़ायदा देती है, या अन्य प्रकार के जो अल्सर हैं, अन्य प्रकार के ट्यूमर हैं, उसमें भी triphala का बहुत लाभ देखा गया है। Triphala is also the best antioxidant. इसके अलावा इससे अच्छा ब्लड प्यूरीफायर कोई नहीं होता। तो ब्लड संबंधी जितने भी विकार हमारे होते हैं, चाहे वो ट्यूमर्स हों या अल्सर्स हों या पाइल्स हों, इसमें triphala का प्रभाव बहुत अच्छा देखने में आता है। जिन लोगों के बाल तेज़ी से झड़ रहे हों या जिन्हें डंड्रफ की लगातार शिकायत रहती हो, उनके लिए भी triphala मिले पानी से अपने बालों को धोना बहुत लाभकारी होता है, क्योंकि triphala हमेशा स्कैल्प को डिसइनफेक्टेड रखता है हमारा। आइए अब यह भी जान लेते हैं कि किन लोगों को triphala का सेवन नहीं करना चाहिए और क्या लगातार triphala का सेवन करना ठीक है।
तो मैं आपको यहाँ यह बताना चाहूँगा कि triphala का सेवन कभी भी लगातार नहीं करना चाहिए, इससे कमज़ोरी आ सकती है। दो माह तक आप triphala का सेवन अगर लगातार कर रहे हों तो एक महीने के लिए इसे बंद कर देना चाहिए। इसके अलावा जो बहुत दुबले पतले कमज़ोर लोग हैं और प्रेग्नेंट लेडीज़, उनको भी triphala का सेवन नहीं करना चाहिए। तो अपनी ज़रूरत के मुताबिक आयुर्वेद की इस अद्भुत औषधि का उपयोग कीजिए और अपने को डिजीज़ फ्री रखने की कोशिश कीजिए। And again the same request, please like, comment, share and subscribe this video and please do watch our other videos. Thanks for watching.